पेड़ों के मज़ेदार तथ्य एक, दुनिया के 80 प्रतिशत जंगल काट दिए गए हैं। अंग्रेज़ों के आने से पहले उत्तर भारत भी ज़्यादातर जंगलों से घिरा हुआ था। दो, एक साधारण पेड़ प्रतिदिन पाँच मनुष्यों के सांस लेने जितनी ऑक्सीजन की पूर्ति करता है। तीन, एक पेड़ एक साल में जितनी कार्बन सोखता है उतनी कार्बन एक कार इकतालीस हज़ार छह सौ किलोमीटर चलने के बाद पैदा करती है। चार, भारत के वैज्ञानिक श्री जगदीश चंद्र बोस जी ने सबसे पहले एक ऐसा यंत्र बनाया था जो कि पेड़ों का बढ़ना माप सकता है। यह उपकरण उन्होंने मात्र तीन सौ रुपए के साथ सामान से बनाया था, जिसे कि क्रेस्कोग्राफी नाम दिया गया। इसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था। वह एशिया के सर्वप्रथम वैज्ञानिक थे जिन्हें कि नोबेल पुरस्कार मिला था। पाँच अध्ययनों से पता चला है कि पौधे सेहत में सुधार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एक मरीज़ जो कि अस्पताल के कमरे से हरे भरे पेड़ों को देखता है, उसकी तबीयत में जल्दी जल्दी सुधार होता है। छह क्या आप जानते हैं कि पेड़ कभी भी बड़ी उम्र की वजह से नहीं मरते हैं? वह हमेशा बीमारी, कीड़ों या फिर मनुष्य की वजह से ही मरते हैं, अन्यथा यह कभी भी नहीं मरते। कलकत्ते में एक वृक्ष है जिसकी आयु 2000 साल से ज्यादा है। अमृतसर के श्री हरि मंदिर साहिब में भी एक पवित्र वृक्ष है जिसकी आयु भी कुछ सौ वर्ष है। सात एक पेड़ सालाना 2000 लीटर पानी धरती में से चूस लेते हैं। आठ एक बड़े समाचार पत्र के रोजाना संस्करण 500 पेड़ों से बने होते हैं। हर एक किताब जो आपने कभी पढ़ी थी किसी समय वे एक पेड़ थी। नौ पेड़ अपनी 10 प्रतिशत खुराक मिट्टी से जबकि 90 प्रतिशत हवा से लेते हैं। दस विश्व भर में पेड़ों की बीस हजार प्रजातियां पाई जाती है। भारत में सबसे ज्यादा प्रजातियां पाई जाती है। अमेरिका दूसरे स्थान पर है। ग्यारह अमेजन बेसिन सबसे बड़ा क्षेत्र है जो कि वनों के अधीन है। यह लगभग तीन लाख तीस हजार पचहत्तर वर्ग किलोमीटर है जो कि महाराष्ट्र तीन लाख सात हजार सात सौ तेरह से थोड़ा ज्यादा है। बारह बांस तेजी से बढ़ता है और इसकी कुछ प्रजातियों की बढ़वार साल के कुछ दिनों में एक मीटर प्रति घंटा तक पहुंच जाती है। तेरह केले के पेड़ लगभग बीस फुट तक बढ़ जाते हैं। चौदह चीन के लगभग बीस प्रतिशत पेड़ दवाई बनाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। पंद्रह एक पूरा उगा सनोबर का पेड़ है। बर्ड एक साल में दस लाख बीज पैदा करता है। तारे टूटते हुए क्यों दिखाई देते हैं? अंतरिक्ष में अनेकों बड़ी बड़ी रचनाएं उपस्थित हैं जो पृथ्वी से अरबों किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जिन्हें हम तारों के रूप में देखते हैं। जब वे बाहरी अंतरिक्ष से वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो हवा की रगड़ से गर्म होकर चमकने लगते हैं। ये उल्काएं भी कहलाती हैं। अधिकांश उल्काएं वायुमंडल में पूरी तरह जल जाती हैं, लेकिन कुछ बड़े उल्का पिंड पृथ्वी तक पहुंच जाते हैं। उन्हें।
जब गिरता हुआ देखते हैं तो हम कहते हैं कि तारा टूट रहा है। बर्फ पानी के ऊपर क्यों तैरती है? जब कोई भी तरल पदार्थ ठोस पदार्थ में बदलता है तो उसका आयतन घट जाता है और वह भारी हो जाता है, लेकिन पानी के साथ ऐसा नहीं होता। पानी जब ठोस अवस्था के लिए जमकर बर्फ बनता है तो उसका आयतन घटने के स्थान पर बढ़ जाता है, जिसके कारण वह पानी की तुलना में हल्की हो जाती है, इसीलिए बर्फ पानी में तैरती है। छिपकलियां दीवारों पर चिपक कर कैसे चल लेती हैं? छिपकली के पैर छोटे छोटे और शरीर बेलनाकार होता है। इनके पैरों की बनावट कुछ ऐसी होती है कि जब छिपकली दीवार के ऊपर चलती है तो उनके पैरों और दीवार के बीच निर्वात अर्थात शून्य पैदा हो जाता है, जिस कारण उनके पैर दीवार पर चिपक जाते हैं। बाहरी हवा का दबाव भी उसे दीवार पर चलने में सहायक हो। समुद्र का पानी नीला क्यों दिखाई देता है? आसान शब्दों में इसका जवाब है कि समुद्र के जल में नीले आसमान का परावर्तन होता है, इसीलिए समुद्र नीला दिखाई देता है। साथ ही यह इस बात पर निर्भर करता है कि समुद्र को किस कोण से देखा जा रहा है। सूर्य के प्रकाश में सभी रंग उपस्थित होते हैं। जब सूर्य का प्रकाश समुद्र के जल से टकराकर लौटता है तो समुद्र का जल इसमें से अधिकांश रंग अवशोषित कर लेता है। इस प्रभाव को देखने के लिए पानी की विशाल मात्रा का होना आवश्यक है, इसीलिए कप का पानी नीले के स्थान पर रंगहीन दिखाई देता है। समुद्र के जल के अणु प्रकाश में उपस्थित लाल रंग को तुरंत अवशोषित कर लेते हैं, परंतु वे नीले रंग को पूरी तरह से अवशोषित नहीं कर पाते। फलस्वरूप जल से परावर्तित होकर आने वाले प्रकाश में नीला रंग होता है और समुद्र के जल का रंग नीला दिखाई देता है। साथ ही समुद्र में उपस्थित मृत जीव जंतु और पेड़ पौधे आदि इस नीले रंग की तीव्रता को और बढ़ा देते हैं।
एक सुनहरी मछली की वास्तव में बहुत अच्छी यादें होती हैं। वे महीनों तक चीजों को याद रख सकते हैं। दो पहली नजर में एक झुंड में ज़ेबरा सभी एक जैसे लग सकते हैं, लेकिन उनके धारीदार पैटर्न उतने ही अलग हैं जितने कि मनुष्य में उंगलियों के निशान होते हैं। तीन चीता सबसे तेज जमीन वाला जानवर है। वे एक सौ तेरह किमी घंटा तक की गति से दौड़ता है। चार गंधक कणों को पकड़ने के लिए सांप और छिपकली अपनी जीभ हवा में उड़ाते हैं। वे अपनी जीभ से गंध करते हैं। पाँच ब्लू व्हेल अब तक पृथ्वी पर रहने वाला सबसे बड़ा जीव है। यह तराजू को 170 टन तक फैलाता है। यह लगभग 22 हाथियों के समान है। इसका दिल एक छोटी कार के आकार का है और इसकी सबसे बड़ी रक्त वाहिकाएं इतनी चौड़ी हैं कि एक वयस्क बिना किसी कठिनाई के तैर सकता है। छह मोला मोला या ओशन सनफिश एक बार में 50 लाख अंडे देती है।
सात शार्क बिना खाना खाए कम से कम छह सप्ताह तक जीवित रह सकता है।
एक शार्क के उपवास का रिकॉर्ड एक्वेरियम में स्वेल शार्क के साथ देखा गया, जिसने पंद्रह महीने तक कुछ नहीं खाया। आठ। एक कैटरपिलर अपने आकार से लगभग सत्ताईस हजार गुना बढ़ जाता है जब वह पहली बार अंडे के रूप में उभरता है। नौ। सभी कुत्ते भेड़िए के वंशज हैं। ये भेड़िए लगभग पंद्रह हजार साल पहले पूर्वी एशिया में रहते थे। दस। किसी से बात करते समय अगर आप उसके नाम का इस्तेमाल करते हैं तो वे आपको और ज्यादा पसंद करने लगेगा। ग्यारह। एक शुतुरमुर्ग का अंडा लगभग साढ़े ग्यारह आमलेट बना सकता है। बारह। गधे की आंखें एक बार में अपने चारों पैरों को देख सकते हैं। तेरह। पेंगुइन अपना आधा समय पानी में और आधा समय जमीन पर बिताते हैं। चौदह। बिल्लियों में एक सौ से अधिक स्वर होते हैं, जबकि कुत्तों के पास केवल दस होते हैं। पंद्रह। यदि कोई समय निकालकर आपका काम करने में मदद कर रहा हो तो उसे जल्दी करो कभी ना कहें। सोलह। हम अक्सर दूसरों की गलतियों पर अपना गुस्सा जताते हैं, लेकिन वही चीज अगर हम खुद करें तो हमें सही लगता है। सत्रह। कंगारू तब तक कूद नहीं सकता जब तक उसकी पूंछ जमीन को न छू ले। अठारह। सुबह सूर्य के रोशनी में ज्यादा समय बिताने वालों को स्ट्रेस, डिप्रेशन कम होता है। उन्नीस। दुनिया की सबसे छोटी मछली चागोस द्वीप समूह की त्रिमिटम नानुस है। इसका माप शून्य दशमलव तीन तीन बीस। अत्यधिक सोचने से व्यक्ति का मानसिक रूप से टूट जाने का खतरा रहता है। इक्कीस। ऑक्टोपस और स्क्विड को सभी अक्षरों की जीवों में सबसे बुद्धिमान माना जाता है। बाईस। एक बिल्ली बड़ी होने पर लगभग बीस मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती है। तेईस। सुनहरी मछली अगर कम रोशनी में रखी जाती है या बहते पानी के शरीर में रखी जाती है, जैसे कि एक धारा, तो अपना रंग खो देती है। चौबीस। घड़ियाल पीछे की ओर नहीं चल सकता। पच्चीस। हाथियों के बड़े पतले कान होते हैं। उनके कान रक्त वाहिकाओं के एक जटिल नेटवर्क से बने होते हैं जो हाथियों के तापमान को नियंत्रित करते हैं। गर्म मौसम में उन्हें ठंडा करने के लिए उनके कानों के माध्यम से रक्त का संचार किया जाता है।